मैं क्रांति कुमार यूट्यूब पर मैं अपना आज लाइव जा रहा हूँ। आज जो है बिहार के इतिहास एवं सांस्कृतिक स्रोत के बारे में चर्चा करने जा रहा हूँ। भी भी I important topic है। बिहार से दस गो क्वेश्चन के बारे में चर्चा करने जा रहा हूँ। उसमें पहला क्वेश्चन जो है, पहला क्वेश्चन जो है, बिहार में धातु प्रस्तर युगीन अवशेष मिले हैं, कहाँ से मिले हैं? तो ए है चिराद छपरा से, बी है चेचर एवं सोनपुर से, और सी है मनेर से, और डी है उपयुक्त में सभी से। तो इसमें होगा दोस्तों उपयुक्त सभी से। क्या होगा? उपयुक्त सभी से होगा दोस्तों। बिहार में मौर्यकालीन अभिलेख मिले हैं। बिहार में मौर्यकालीन अभिलेख कहाँ से मिले हैं? तो लौरिया से, अरेराज चंपारण से, रामपुरवा चंपारण से, और लौरिया नंदगढ़ चंपारण से, और उपयुक्त सभी से। तो इसमें भी होगा उपयुक्त सभी ही दो होगा दोस्तों। और तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों, बिहार के गया जिले के अपसट से प्राप्त अभिलेख में किस राजवंश के बारे में जानकारी मिलती है? तो पहला है परवर्ती गुप्त से, पहला है परवर्ती गुप्त, दूसरा हर्यक वंश, और तीसरा है पाल वंश, और चौथा है मौर्य वंश दोस्तों। तो इसमें होगा परिवर्तित गुप्त वंश। क्या होगा? परिवर्तित गुप्त वंश होगा दोस्तों। कौन सा होगा? परिवर्तित गुप्त वंश होगा दोस्तों। अब चौथा क्वेश्चन आ रहा है कि बिहार में प्रांत के आरा से प्राप्त देवनार्क नाम का लेख तथा शाहपुर पटना के मंदिर भागलपुर से प्राप्त लेखों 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 में जानकारी मिलती है जानकारी मिलती है कि मौर्य युग के बारे में। किस युग के बारे में मिलती है? पहला पहला मौर्य युग के बारे में, दूसरा है नंद वंश के बारे में, तीसरा है गुप्त वंश के बारे में, और परवर्ती गुप्त वंश के बारे में। तो इसमें से हो जाएगा दोस्तों परवर्ती गुप्त वंश हो जाएगा आंसर में। कौन सा हो जाएगा? परवर्ती गुप्त वंश के बारे में। और पांचवा क्वेश्चन है कि पांचवा क्वेश्चन है पाल पाल शासकों के बारे में जानकारी मिलती है। पाल शासकों के बारे में जानकारी कहाँ से मिलती है दोस्तों? तो पहला है देवपाल मुंगेर अभिलेख से, दूसरा है बी बी जो है दोस्तों बी जो है मही महिपाल प्रथम के नालंदा एवं मुजफ्फरपुर अभिलेख से, और तीसरा है सी नारायण पाल का भागलपुर ताम्र ताम्रपत्र भी लेख से, ताम्रपात्र भी लेख से, और डी जो है पांचवा जो है अथी चौथा जो है उपयुक्त सभी से। तो इसमें से दोस्तों हो जाएगा उपयुक्त सभी से। और अब है छठा क्वेश्चन है, बिहार के लिए सर्वाधिक प्राचीन साहित्य स्रोत कौन कौन सा है उसके बारे में चर्चा करते हैं। चार गो है, अथर्ववेद, अथर्ववेद है, इसके बाद अरनायक है, उपनिषद है और सामवेद है। दोस्तों बिहार के लिए सर्वाधिक प्राचीन साहित्यिक स्रोत कौन सा है? तो इसमें हो जाएगा अथर्ववेद। कौन सा हो जाएगा? अथर्ववेद हो जाएगा दोस्तों। आगे चलते हैं। अब है सातवां क्वेश्चन, बिहार में स्थित महाजन पदों के बारे में जानकारी मिलती है। महाजन पदों के बारे में जानकारी मिलती है कि पहला है विनय पिटक से, और इसके बाद है बी है अंगुत्तर निकाय से, सी है कल्प सूत्र से, और डी है दीर्घ निकाय से। किससे? दीर्घ निकाय से। तो इसमें हो जाएगा सातवां क्वेश्चन आंसर हो जाएगा अंगुत्तर निकाय से। किसमें आ जाएगा? डी बी हो जाएगा आंसर अंगुत्तर निकाय से दोस्तों। क्या हो जाएगा? अंगुत्तर निकाय से दोस्तों। अब हम आठवां क्वेश्चन चलते हैं। आठवां क्वेश्चन में आ, आ गए हैं। आठवां क्वेश्चन है, नालंदा के सराय टीला में उत्खनन से प्राप्त हुआ है। क्या प्राप्त हुआ है? तो पहला दिया है ए में मौर्य युग का बौद्ध विहार, और बी में दिया है गुप्त काल का मंदिर, और सी में दिया है पाल काल बौद्ध विहार, और डी में दिया है शुंग वंश का बौद्ध विहार। शुंग वंश का बौद्ध विहार दिया है दोस्तों। तो इसमें हो जाएगा सी हो जाएगा पाल काल का बौद्ध विहार हो जाएगा दोस्तों। कौन सा आंसर हो जाएगा? पाल काल का बौद्ध विहार हो जाएगा दोस्तों। अब चलते हैं नौवां क्वेश्चन है। नौवां क्वेश्चन है कि बौद्ध साहित्य विनय पिटक एवं दीर्घ निकाय से जानकारी मिलती है। तो पहला क्वेश्चन है ये मगध के राजतंत्र एवं वैशाली के राजतंत्र के बारे में, और बी है मौर्य उत्तर बिहार के बारे में, और सी है उपयुक्त ए और बी दोनों, और डी में है ए नहीं ए और नहीं बी है के बारे में। तो इसमें हो जाएगा दोस्तों, इसमें हो जाएगा सी ऑप्शन उपयुक्त ए और बी दोनों के बारे में।
अब दसवां क्वेश्चन है दोस्तों, दसवां क्वेश्चन आते हैं कि बिहार में बड़े पैमाने पर उत्खनन कार्य करने आ, कर, करवाने वाला तथा कई प्राचीन स्थलों की खोज करने वाला पुरातत्व वे पुरातत्ववेत्ता थे। कौन से पुरातत्ववेत्ता? तो पहला है कर्तिमार हविलार और बी है दयाराम सहनी, सी है विलियम जोन्स और डी है कनिंघम। तो इसमें आंसर हो जाएगा दोस्तों दसवां में कनिंघम। कौन सा हो जाएगा दोस्तों? कनिंघम। आज जो दस वो क्वेश्चन इम्पोर्टेंट मैं बताया हूँ। Bye bye, take care, have a nice time. फिर अगले वीक मिलेंगे दोस्तों।